Hello friends, equity mutual funds में बहुत सारी स्कीम्स की अलग अलग कैटेगरीज होती हैं। उसमें से एक कैटेगरी होती है flexi cap funds. Flexi cap funds एक बहुत ही पॉपुलर कैटेगरी है जिसमें फंड मैनेजर के पास पूरी फ्लेक्सिबिलिटी रहती है कि वो लार्ज कैप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करे, मिड कैप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करे या स्मॉल कैप स्टॉक्स में इन्वेस्ट करे। अब large cap stocks market capitalisation के हिसाब से टॉप हंड्रेड स्टॉक्स होते हैं, नेक्स्ट 150 स्टॉक्स होते हैं मिड कैप स्टॉक्स, और बाकी सारे नीचे जो स्टॉक्स होते हैं उनको कहते हैं स्मॉल कैप स्टॉक्स। तो फंड मैनेजर अपनी एक्सपर्टीज के हिसाब से जितना चाहे लार्ज कैप, मिड कैप या स्मॉल कैप के स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर सकता है। तो फ्लेक्सी कैप कैटेगरी की एक बहुत ही popular fund HDFC flexi cap fund का आज हम रिव्यू करने वाले हैं डिटेल में। देखेंगे कितना रिटर्न इस इस फंड में आ रहा है और किस टाइप का रिस्क लिया गया है। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। दोस्तों, मेरा नाम पुनीत नागपाल है, बाय प्रोफेशन मैं एक Certified Financial Planner हूं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, HDFC के फ्लेक्सी कैप फंड का हम रिव्यू कर रहे हैं। अगर आप इस फंड में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो मिनिमम पांच से छह साल के लिए जरूर इन्वेस्ट करें। ये फंड स्टार्ट हुआ था फर्स्ट जनवरी 1995 को, यानी उनतीस साल कंप्लीट हो गए हैं इस फंड को। इस फंड में फंड मैनेजर हैं ध्रुव मुच्छल जी एंड रोशी जैन जी, और इसका एक्सपेंस रेशियो रेगुलर प्लान का है 1.54%। एक्सपेंस रेशियो बताता है हमें कितना मैनेजमेंट फीस आपके फंड में से ली जाएगी जिससे आपका फंड मैनेज होगा। ये expense ratio as on thirty first December 2023 है। मिनिमम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो सिर्फ हंड्रेड रुपीज से आप इस फंड में इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर सकते हैं, चाहे आप लमसम इन्वेस्ट करें या एसआईपी में इन्वेस्ट करें, और मैक्सिमम की कोई भी लिमिट नहीं है। चलिए इसके पास्ट रिटर्न्स देख लेते हैं। किसी ने अगर लमसम इन्वेस्ट किया है, one time one lakh rupees invest किया है, तो फंड ने कितना रिटर्न बना के दिया है as comparison to category average, वो भी हम कंपेयर करने वाले हैं। जो भी डेटा हम देखेंगे ये एज ऑन ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी 2024 है। लास्ट वन ईयर पहले अगर किसी ने वन लाख इन्वेस्ट किया है तो उसका अमाउंट बन गया है one lakh thirty one thousand, return आया thirty one point seven nine percent का, क्योंकि पिछले एक साल में मार्केट अच्छी ग्रो हुई है तो फंड ने भी काफी अच्छा रिटर्न दिया है। लास्ट थ्री इयर्स पहले अगर देखें तो फंड में किसी ने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किया है तो उसका पैसा डबल हो गया है, दो लाख तीन हजार रुपए बन गया है, 26.8% का रिटर्न आया। वहीं कैटेगरी एवरेज का रिटर्न आया 18%, तो कैटेगरी एवरेज से काफी आउट परफॉर्मेंस इस फंड ने दिखाई है। पांच साल पहले अगर किसी ने वन लाख इन्वेस्ट किया था तो उसका अमाउंट बन गया टू लाख फोर्टी टू थाउजेंड, काफी अच्छा अमाउंट बना के दिया इस फंड ने, 19% का रिटर्न दिया है, कैटेगरी एवरेज में 17% का रिटर्न है। अगेन पिछले पांच साल में भी आउट परफॉर्मेंस दिखाया है इस फंड ने अपने कैटेगरी एवरेज से। टेन ईयर्स पहले अगर किसी ने वन लाख इन्वेस्ट किया था तो उसका पांच गुना हो गया पैसा, पांच लाख आठ हजार बन गया। दोस्तों, यहीं पे अगर आपने किसी बैंक या पोस्ट ऑफिस में पैसा इन्वेस्ट किया होता तो दस साल में लगभग डबल होता है, यहाँ पे आपका पैसा पांच गुना हो गया। यही पावर है म्यूचुअल फंड्स की।
17% का रिटर्न आया है, कैटेगरी एवरेज में 16.6% का रिटर्न आया है। अगर सिंस इंसेप्शन इस फंड में किसी ने इन्वेस्ट किया है, यानी 1995 के फर्स्ट जनवरी में किसी ने इन्वेस्ट किया था वन लाख, तो उसका अमाउंट बन गया है 1.5 CR, डेढ़ करोड़ रुपए बन गया है। 18% का रिटर्न रहा है, कैटेगरी एवरेज में 16.9% का रिटर्न रहा है। तो काफी अच्छे रिटर्न्स इस फंड ने बना के दिए हैं। चलिए इसके एसआईपी के रिटर्न्स देख लेते हैं। अगर किसी ने मंथली इन्वेस्ट किया है उसको एसआईपी बोलते हैं, उसमें कितना रिटर्न बना है वो देख लेते हैं। इसके रेगुलर प्लान के ग्रोथ ऑप्शन में अगर किसी ने 1000 पर मंथ की एसआईपी दी है तो कितना वैल्यू बना है और कितना रिटर्न आया है वो हम देखेंगे। वन ईयर पहले किसी ने इन्वेस्ट किया है एसआईपी में 1000 की, तो 14,591 का अमाउंट बना है, 42% का रिटर्न आया है। थ्री इयर्स पहले किसी ने इन्वेस्ट करना स्टार्ट किया है तो 52,000 का अमाउंट बना है, 26% का रिटर्न रहा है। फाइव इयर्स पहले किसी ने एसआईपी स्टार्ट करी है तो 1,12,000 का अमाउंट बना है, 25% का रिटर्न आया है। टेन इयर्स पहले किसी ने एसआईपी स्टार्ट करी है तो थ्री लाख रुपीस बन गए हैं और 17% का रिटर्न आया है। अगर किसी ने 1 जनवरी 1995 से यानी उनतीस साल से इसमें एसआईपी करी है तो अमाउंट बन गया है 1.65 CR, यानी एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए का अमाउंट बन गया है सिर्फ एक हजार महीने से। दोस्तों ये पावर है लंबा टाइम म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने की, क्योंकि कंपाउंडिंग भी हो जाती है। तो उनतीस साल अगर किसी ने एक हजार महीना इन्वेस्ट किया है इस फंड में तो एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए का अमाउंट बन गया है, इक्कीस परसेंट का रिटर्न रहा है। जो ये सिंस इंसेप्शन डेटा है ये एज ऑन थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2023 का डेटा है, बाकी ट्वेंटी फिफ्थ जनवरी का डेटा है। दोस्तों पोर्टफोलियो देख लेते हैं इस फंड का। इस फंड ने लार्ज कैप यानी इंडिया की टॉप हंड्रेड कंपनीज में 62% का एक्सपोजर रखा हुआ है इस टाइम, मिड कैप स्टॉक्स में 6.2% और स्मॉल कैप स्टॉक्स में 3.65%। तो ज्यादा पैसा बड़ी कंपनीज में लगा हुआ है, तो इसका मतलब फंड में सेफ्टी भी इंटैक्ट है। टोटल 42 स्टॉक्स में इन्वेस्टमेंट है। टॉप के 10 स्टॉक्स में 56.9% का एक्सपोजर है, टॉप के 3 सेक्टर्स में 42.6% का एक्सपोजर है। अगर टॉप के 5 स्टॉक्स देखें तो HDFC bank, ICICI bank, national power, national thermal power corporation, Cipla, Hindustan aeronautics जैसे स्टॉक्स हैं जिनका टोटल एक्सपोजर है 34%। चलिए अब फंड में किस टाइप का रिस्क लिया गया है वो देख लेते हैं। इस फंड को हम कंपेयर करेंगे कैटेगरी एवरेज से। सबसे पहले देखेंगे स्टैंडर्ड डेविएशन। स्टैंडर्ड डेविएशन हमें बताता है कि फंड में कितनी वॉलेटिलिटी होगी, कितना रिस्क लिया गया है। जितना स्टैंडर्ड डेविएशन कम हो उतना बढ़िया रहता है। वैसे 14.5 स्टैंडर्ड डेविएशन है इस फंड का, HDFC flexi cap fund का, वहीं कैटेगरी एवरेज का 14.1 है, तो स्लाइटली हाई है, यानी इस फंड में थोड़ी सी वॉलेटिलिटी हाई है।
अब शार्प रेशियो हमें बताता है कि फंड में रिस्क फ्री एसेट जैसे एफडी होती है उसके मुकाबले कितना ज्यादा रिटर्न दे रहा है। तो जितना ज्यादा शार्प रेशियो उतना ज्यादा बढ़िया रहता है। 1.31 शार्प रेशियो है इस फंड का, कैटेगरी एवरेज का है 0.82। अगेन इससे हमें पता लगता है कि रिस्क एडजस्टेड रिटर्न्स अच्छे मिल रहे हैं, तो फंड में थोड़ा सा रिस्क लिया गया है तो रिटर्न भी वो अच्छा दे रहा है, तो अच्छा पॉजिटिव साइन है इस फंड के लिए। ये अल्फा हमें बताता है कि बेंचमार्क के मुकाबले फंड कैसा रिटर्न दे रहा है, कैसा परफॉर्म कर रहा है। देखिए इसका अल्फा है ऑलमोस्ट 7, वहीं कैटेगरी एवरेज का है माइनस पॉइंट जीरो फोर। तो इससे हमें पता लगता है कि अगेन रिस्क लिया गया है तो रिटर्न्स भी ये फंड बहुत अच्छे जनरेट करके दे रहा है। तो फ्रेंड्स ये था रिव्यू HDFC के फ्लेक्सी कैप फंड का। दोस्तों मैंने अपना Instagram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में और कई यूजफुल लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, आप जाके उनको भी चेकआउट कर सकते हैं। आज की Video यहीं तक थी। अगर आपको ये Video अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you for watching.